नमस्कार दोस्तों बेलकम टू माई चैनल हेमा कीचन हल्दी फूड में आपसे भी का हादिक स्वागत है दोस्तों मैं अपने मायके आए हूँ और हमारे मायके में धान की खेती हुई है तो चलिए आप लोगों को दिखाती हूँ हमारी मम्मी जी खेत में है तो दोस्तों मैं थान लगाई गया है और इंजन चालू करके पानी भरा जा रहा है तो मैं पूरा खेत आप लोगों को दिखाती हूं मम्मी जी हमारा घास निकाल रही है कि ए देख लीजीए दोस्तों हमारे मम्मी जी खेत में और अर्धास लेकर आ रही है ए कि open गदर तो दोस्तों मैं मम्मी जी को बोलने को कर रही है कर रही हूं तो बोल नहीं रही है तो चलिए मैं आप लोगों को आगे दिखा देती हूं धान की खेती यहां बगल में भाइश के लिए चारव होया गया है यह देखिए दोस्तों बहुत पुराना महुआ का पेड़ है देखिए कितना तंदुरुष्त मोटा ताजा है यह देखिए कितना हारा भरा है यहां बगल में आम का पेड़ है देखि लिजिए तो बहुत यहां हरियाली है दोस्तों बारिस नहीं हो रही है तो इंजन चला के पानी खेत में भर जा रहा है धान यहां देख लिजिए जो धान है इसका पत्ती सूखने लगा है देखिए हमारे यहां काफी दूर में धान लगाया गया है क्योंकि धान की खेती यहां बहुत होती है यहां हमारे चाची के लड़के हैं देखिए हमारे भाई लगते हैं तो यह भी खेत में पानी भरवा रह रहने हैं इन्गा का कहता है तो दोस्तों यहां सब्जी लगाए गई है और यहां निन्गा है और देखिए यहां गडल में इंजन लगवाया खाया है है तो अभी चालू कर Tennice ने मैं धिया है और यहां किसानी बहुत ज़्यादा की जाती है तो देख लिए धान सब सीच रहे हैं सिचाई हो रहा है यहां तो यहां देख लीजिए कितना अच्छा मौसम भी है यह देखिए दोस्तों इंजन चालू कर रहे हैं हमारे भाई है वहां पाइप लगी हुई है उसमें पानी जा रहा है यह देखिए दोस्तों बाजड़ा बोया गया है तो थोड़ा धूप है यहां देख लीजिए फिर भी कितना अच्छा हरा भरा लग रहा है फिर से आप लोगों को दिखा दे रहे हूँ स्वागन का पौधा पेड़ यह देखिए कितना हरियाली है यहां दोस्तों कुछ जगह धान बहुत अच्छा है कुछ जगह जो है कि थोड़ा लाल टाइप में हो गया है पत्ते कुछ खराब हो चुके हैं तो देख लीजिए तो दोस्तों अगर हमारा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना शेयर करना कमेंट करना तो यह देख तो एह हमारे नदी का जाने का राश्ता है यहाँ घर जा रही है मम्मी जी यह देखिए हमारे यहां बहुत अच्छा राश्ता है यह देखिए दोस्तों सब लोग अपने खेत में सिचाई कर रहे हैं यहाँ बाजडब होया गया है धान लगाया गया है लीद दोस्तों आप लोग लाइक कर देजिएगा हमारे वीडियो को हमारे सपोर्ट करें यह देखिए तिल्ली की खेती हुई है और बहुत अच्छे से फल लगे हैं फूल लगे हैं यहां बगल में आम का बाग है आउला है देख लीजिए तब लोग अपने खेत में सिचाई कर रहे हैं यह देखों कन्ना वोय गया है यहां काफी दूर में मेゃ है की मुकः बोय गया है जुनरी ने देख लीजिए बाल भी लग हुए है ज़ी दोस्तों लाइक कर दी जिए देखिए कितना अच्छे से लंबे लंबे बाल लगे हैं दोस्तों मैं खेत में आये थी तो बहुत काफी दूर है हमारा खेत यहां फूल भी खिला हुआ है यहां बच्चे लोग खेल रहे हैं देखिए यह देखिए दोस्तों यहां की धान की खेती है बहुत अच्छा है यहां साइड में मक्का है यहां देखो केला का पेड़ है और फल भी बहुत अच्छा लगा हुआ है पत्ते से धाका है दिख नही करना कमिन्ट करना हम मिलेंगे आने वाले वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार